पाठ सत्रह, पत्र लेखन, LETTER WRITING. पत्र लिखना एक कला है। इसके द्वारा हम दूर रहकर भी अपनी भावनाओं एवं विचारों का आदान प्रदान सुगमतापूर्वक कर सकते हैं। बच्चों, पिछली कक्षा में आपने जाना कि पत्र रखने वाले लिफाफे का प्रारूप कैसा होता है, उस पर किसका पता कहाँ लिखा जाता है। इस बार हम पत्र में क्या, कैसे और कहाँ लिखें, यह पत्र के प्रारूपों के माध्यम से जानेंगे। पत्र मुख्यतया दो प्रकार के होते हैं। एक, अनौपचारिक पत्र, इनफॉर्मल लेटर। दो, औपचारिक पत्र, फॉर्मल लेटर। यह पत्र अंशुल जैन ने अपने मित्र पवन को अपने जन्मदिन पर आमंत्रित करने के लिए लिखा है। यह एक अनौपचारिक पत्र है। एक, सुख सदन, ए पाँच सौ बत्तीस, वैभव नगर, लखनऊ। दिनांक दस तीन दो हजार तेरह। दो, प्रिय मित्र पवन। तीन, नमस्ते। चार, मैं यहाँ कुशल से हूँ। आशा करता हूँ कि तुम भी कुशल से होंगे। पिछले वर्ष की भांति ही इस वर्ष भी मेरा जन्मदिन धूमधाम से 25 मार्च को मनाया जाएगा। इस अवसर पर तुम्हारी उपस्थिति से मुझे हार्दिक खुशी होगी। पाँच, चाचा जी, चाची जी को प्रणाम और छोटे भाई बहनों को प्यार। छह, तुम्हारा अभिन्न मित्र। सात, अंशुल जैन। अनौपचारिक पत्र लिखने से संबंधित कुछ विशेष बातें। एक, पत्र भेजने का स्थान और तारीख है। दो, जिसके लिए हम पत्र भेजते हैं उनके लिए संबोधन है। तीन, अभिवादन है। चार, पत्र का संदेश है। पांच, पत्र का समापन है। छह, स्वनिर्देश है, अपने बारे में लिखते हैं। सात, पत्र लिखने वाले का हस्ताक्षर है। नीचे कुछ पत्र दिए जा रहे हैं, इन्हें पढ़ो, समझो और इसी तरह पत्र लेखन का अभ्यास करो। एक, अपनी कक्षा में प्रथम आने की सूचना देते हुए पिताजी को पत्र। शिवाजी छात्रावास, आदर्श विद्यालय, इंदिरा नगर, लखनऊ। दिनांक नौ एक दो हजार तेरह। पूज्य पिताजी, सादर प्रणाम। मैं यहाँ कुशल से हूँ। आशा करता हूँ कि आप सब भी कुशल से होंगे। मेरा प्रथम मासिक परीक्षा परिणाम कल घोषित हुआ। आपको यह जानकर प्रसन्नता होगी कि मैंने पिचासी प्रतिशत अंकों के साथ अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। यह आपके कुशल मार्गदर्शन एवं आशीर्वाद के कारण ही संभव हुआ है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि निरंतर परिश्रम करके अपनी कक्षा में अपना यह स्थान बनाए रखूंगा। माताजी तथा अन्य सभी बड़ों को चरण स्पर्श तथा छोटों को प्यार। आपका पुत्र अभिनव। दो, जन्मदिन पर भेजे गए उपहार के लिए बड़े भाई को पत्र। प्रेम सदन, ए पाँच सौ बत्तीस, आदर्श नगर, लखनऊ। दिनांक बीस तीन दो हजार तेरह। पूज्य भाई साहब, सादर प्रणाम। मुझे कल ही आपके द्वारा भेजा हुआ पार्सल तथा बधाई पत्र प्राप्त हुआ। मुझे यह जानकर अत्यंत प्रसन्नता हुई कि अत्यधिक व्यस्त होने पर भी आप मेरा जन्मदिन नहीं भूले। आपके द्वारा भेजी गई घड़ी अत्यंत आकर्षक है। मुझे इसकी बहुत आवश्यकता भी थी। इस उपहार के लिए आपको बहुत धन्यवाद। भाभी जी को प्रणाम तथा मुदित को प्यार। आपका अनुज पवन राय। यह तो हुआ अनौपचारिक अर्थात सगे संबंधियों को पत्र लिखने का तरीका। आइए इसी तरह से एक औपचारिक पत्र अर्थात किसी कार्यालय से संबंधित पत्र लिखने का उदाहरण देखते हैं। औपचारिक पत्र लिखने से संबंधित कुछ विशेष बातें। एक, जिस पदाधिकारी को पत्र लिखते हैं उसका पद, नाम, पता सब ऊपर लिखते हैं। दो, पत्र का विषय लिखना अनिवार्य होता है। तीन, संबोधन में आदरणीय, माननीय आदि शब्द जोड़ सकते हैं, जैसे माननीय महोदय। चार, औपचारिक पत्रों में अभिवादन या कुशल क्षेम नहीं लिखा जाता है। पांच, समापन वाक्य में सादर या सधन्यवाद आदि लिख सकते हैं। छह, स्वनिर्देश में आपका आज्ञाकारी शिष्य या आपकी आज्ञाकारी शिष्या, इसके अतिरिक्त भवदीय, भवदीया, प्रार्थी, प्रार्थनी आदि भी लिखा जाता है। सात, अपने हस्ताक्षर के पश्चात अपना पता भी लिखना होता है।
नीचे कुछ पत्र दिए जा रहे हैं, इन्हें पढ़ो, समझो और इसी तरह पत्र लेखन का अभ्यास करो। एक, शुल्क मुक्ति के लिए प्रधानाचार्य को पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, राष्ट्र गौरव विद्यालय, इंदिरानगर, लखनऊ। विषय, शुल्क मुक्ति के लिए प्रधानाचार्य को पत्र। महोदय, सविनय निवेदन है कि मैं एक निर्धन परिवार से संबंध रखता हूँ। मेरे पिताजी एक तृतीय श्रेणी के साधारण सरकारी कर्मचारी हैं। मेरे अतिरिक्त मेरी एक बहन और दो भाई भी आपके विद्यालय में पढ़ रहे हैं। पिताजी हम सभी का शुल्क दे सकने में असमर्थ हैं, अतः आप मेरे भविष्य को ध्यान में रखते हुए पूर्ण शुल्क मुक्ति प्रदान करने की कृपा करें। मैं विश्वास दिलाता हूँ कि पिछले वर्ष की भांति ही इस वर्ष भी अपनी कक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करूंगा। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य मधुप अग्रवाल, कक्षा चार अ, दिनांक सत्ताईस तीन दो हजार तेरह। दो, अवकाश छुट्टी के लिए प्रधानाचार्य को पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, राष्ट्र गौरव विद्यालय, इंदिरानगर, लखनऊ। विषय, अवकाश के लिए प्रधानाचार्य को पत्र। महोदय, सविनय निवेदन है कि मेरे बड़े भाई का शुभ विवाह दिनांक 20 फरवरी 2013 को होना निश्चित हुआ है। अतः मुझे दिनांक 18/2/2013 से 21/2/2013 तक का अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। आपकी महान दया होगी। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य तरुण सिंह, कक्षा चार अ, दिनांक सोलह दो दो हजार तेरह।